नमस्कार दोस्तों, आज हम एनालिसिस करेंगे एक और लकी कुंडली का। ये है thirty three years old female और इनका क्वेश्चन ये है कि इन्होंने पुखराज पहना हुआ है लगभग एक महीने से, तो क्या वो पहनना ठीक है और शादी के योग कब हैं, पति और ससुराल वालों के साथ कैसा रहेगा, पति किस प्रोफेशन से होंगे। तो चलिए आइए देखते हैं कि इनकी कुंडली हमें क्या बताती है। सबसे पहले हम देखते हैं आठ नंबर यहाँ है, वृश्चिक लगन है। तो ऐसे में क्या होता है, जब स्कॉर्पियो लगन होता है ऐसे लोगों के साथ में मैंने देखा कि इनके अंदर ना जो स्कॉर्पियो का जो स्वामी होता है ये होता है मार्स, मंगल। तो वृश्चिक लगन का स्वामी है मंगल, इनकी एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है, इनके अंदर एक will power बहुत ज़्यादा देखी जाती है, इनके अंदर एक आप कह सकते हैं जीवन में हार ना मानने की जो एक पावर होती है वो बहुत ज़्यादा इनके अंदर देखी जाती है। किसी भी काम को करने की डेडिकेशन बहुत होती है। साथ ही साथ इनके अंदर होता है कि मैं मैं क्यों हार मानूँ, नथिंग is impossible, ये एनर्जी लेवल इनका काफ़ी ज़्यादा होता है। एक फाइटिंग स्पिरिट इनके अंदर देखी जाती है, हालातों से लड़ना ये बहुत अच्छे से जानते हैं। अब इनके देखते हैं कुंडली में आगे जब हम बढ़ते हैं तो ये देखिए यहाँ पे नौ नंबर, ये देखिए गुरु, इनका जो क्वेश्चन था, इनका जो गुरु का स्वामी है, ये देखिए ये गुरु दो भाव को लेके चल रहा है। जुपिटर जो है इनका पुखराज जो पहना है वो जुपिटर से रिलेटेड है, गुरु से रिलेटेड है। तो ये देखिए ये तो नौ नंबर और बारह नंबर ये दो राशियाँ गुरु की होती हैं। तो ऐसे में अगर हम देखा जाए सेकंड हाउस को पावर दे रहा है और फिफ्थ हाउस को पावर दे रहा है, एक्टिवेट करता है। आगे फ्यूचर में मतलब अच्छी पढ़ाई करके आगे बढ़ना, इसमें हेल्प मिलना, साथ में पैसे रुपए में हेल्प मिलना, तो ये फ्रूटफुल हाउसेज हैं ये। तो ये धन की वृद्धि भी करेगा, साथ में इनकी इच्छाएं भी पूरी कराना, साथ में जो है देखा जाए तो परिवार और लाइफ में लव आना, ये सारी चीज़ें इनके लिए इस फील्ड में ये बेनिफिट्स देगा। तो अब नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर थर्ड हाउस। थर्ड हाउस की बात करें तो ये देखिए ये शनि की दो राशि थर्ड और फोर्थ हाउस में। और क्या है, शनि यहाँ से देखिए यहाँ पे अपने बारहवें भाव में बैठे हैं। अगर हम ये देखिए थर्ड थर्ड हाउस होता है पराक्रम का, काम करने का हाउस। तो ये क्या है कि ये तो करियर में कई बार कन्फ्यूजन्स देता है ये ये यहाँ से अपने स्थान से बारहवें स्थान पे बैठ गया, तो इस वजह से ये क्या होता है कि इसकी ये एक प्रॉपर फल नहीं मिल पाना, दिक्कतें आना, तो वो जो है इसका पूरा प्रभाव इनको नहीं मिल पा रहा है। तो इसलिए करियर में फ्लक्चुएशंस भी दे रहा होगा ये। अब इसके लिए क्या क्या रेमेडी, क्या क्या उपाय रहेंगे वो हम अभी आगे चल के डिस्कस करेंगे। अब ये देखिए यहाँ पर ये फोर्थ हाउस है, सुख का स्थान, यहाँ राहु केतु बैठे, यहाँ राहु बैठ गया ये केतु। तो क्या होता है कि माता का स्थान है ये, सुख का स्थान है। तो ऐसे में कई बार होता है माता पिता से विचार नहीं मिलना, या माता पिता की तरफ से कोई तकलीफ, या माता पिता को तकलीफ देखना, ऐसा कुछ चीज़ें जीवन में फेस करी होती हैं, या माता पिता से विचार कम मिलना, ऐसी कोई भी चीज़ जो मतलब माता पिता से रिलेटेड हो या कोई डिस्टर्बेंस माता पिता की लाइफ में होना, ऐसा कुछ चीज़ें फेस करना, तो ये चीज़ चीज़ देखने को मिल रही है। यहाँ पर राहु जो है फ्लक्चुएशंस देता है, जीवन में अच्छे सुख भी आते हैं, लेकिन क्या होता है ऐसा लगता है एक पॉइंट पे आप पीक पे बैठे, दूसरे पॉइंट पे आप ज़ीरो पे बैठे हैं। जब राहु देता है खूब खूब देता है, जब छीन लेता है वो होता है ना कि छीनता हुआ लेके जाता है, नथिंग is permanent वाला हिसाब कई बार राहु कर देता है। तो ये भी चीज़ इनके साथ में होती होगी, जब देता होगा तो खूब खूब देता होगा, अदरवाइज़ इनको ऐसा लगता होगा कि चीज़ मेरे पास आज कल तो इतना सारा था, सरप्लस में था और आज मैं ज़ीरो पे हूँ, ऐसी कुछ एक्सपीरियंसेस करवा देना। यहाँ पर ये देखिए मार्स जो है हमारा स्वामी है, मंगल है इस कुंडली का स्वामी, तो ये देखिए पंचम स्थान में बैठा हुआ है। और क्या होता है कि ऐसे में इंसान जो होता है ना लाइफ में, देखिए जब पंचम स्थान बच्चों से भी सुख मिलता है, बच्चे से जीवन में खुशियाँ आना आगे, ये सारी चीज़ें थोड़ा डिले भी करवाता है संतान में। अब क्या है यहाँ पर देखा जाए तो ये देखिए बारह नंबर, ये अगेन गुरु का नंबर है। गुरु अगर हम देखें यहाँ बैठे हैं, यहाँ पर भी अगर हम देखें ये गुरु यहाँ बैठे हैं, गुरु की दृष्टि जो है अगर हम देखें तो एक तो यहाँ से यहाँ पाँच सात और नौ इस तरह से दृष्टि आ रही है। तो गुरु की दृष्टि अगर हम देखें तो यहाँ पर नहीं पड़ रही है, लेकिन ये देखिए ये तो गुरु ही बैठे यहाँ पर। तो गुरु क्या है कि जब पंचमेश अगर मैंने देखा है पंचमेश अगर इधर की ओर बैठ जाता है सातवें स्थान पर, तो पंचमेश का एक बहुत बड़ा फ़ायदा होता है कि वो कई बार लव मैरिज भी कराता है, पसंद की शादियाँ भी करवा देता है, या आपको जीवन साथी बिल्कुल अपनी पसंद का मिलता है, बिल्कुल सोलमेट मिलना, ये चीज़ कराता है। अब यहाँ पर चंद्रमा की बात करेंगे, चंद्रमा जब यहाँ बैठा, एक हम पहले देखेंगे, ये देखिए, ये पहले यहाँ पर इसकी बात करते हैं। तो ये जो मंगल है, मंगल जब यहाँ बैठा तो मंगल की दृष्टि जो है ये देखिए यहाँ पर मंगल की एक दृष्टि, चतुर्थ दृष्टि यहाँ पर आई, एक सप्तम दृष्टि यहाँ गई और एक अष्टम दृष्टि यहाँ गई, इस तरह से दिख रहा है। तो मंगल देखिए क्या होता है कि मंगल की दृष्टि मतलब एक तरह से अगर हम देखे जाए तो एक इनकम के स्थान पे भी आ रही है, एक आठवें घर पे भी आ रही है और एक दृष्टि इनकी बारहवें घर पे भी आ रही है। तो कभी-कभी क्या होता है कि जब इस तरह की दृष्टि आती हैं तो इंसान के जीवन में तरह-तरह से चेंजेस आते हैं, तरह-तरह से। अब ये देखिए आठवें घर में बैठने का मतलब है कि कई बार इंसान के जीवन में कुछ अनएक्सपेक्टेड होना, या कई बार होता है कि आप जैसे कोई चीज़ आपकी आपके हाथ से फिसल जाना, ऐसी कुछ चीज़ एक्सपीरियंस करना, करियर में भी फ्लक्चुएशंस दे देता है। कई बार ऐसा मंगल जो होता है करियर में जब बेनिफिट देता है तो अच्छे बेनिफिट्स देता है और नहीं तो फ्लक्चुएशंस भी देता है, इस तरह की चीज़ें भी दिखाता है। अब मंगल जो है बाहर ट्रैवलिंग भी कराता है, ये सारी दृष्टियाँ इसकी ये बताती हैं। शनि की दृष्टि भी देखते हैं, शनि की जो है दृष्टि होती है, तीसरी दृष्टि यहाँ से देखते हैं, ये, ये तीसरी दृष्टि हो गई, सातवीं दृष्टि हो गई और एक दसवीं दृष्टि हो गई।
ये इस तरह से। तो ये सुख के स्थान में डिले करा रहा है। शादी में जैसे होता है, हर फीमेल का जो सुख देखा जाता है, वो होता है कि पति, घर, बच्चे, आगे जीवन में ये सुख होते हैं। तो इसलिए ये जो तीसरी दृष्टि पर पड़ने के कारण इनकी शादी में भी डिले हो रहा है। ऐसे ही यहाँ पर ये देखिए, ये अष्टम स्थान पे बैठा है, लॉन्गटिविटी देता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर देखिए करियर में करियर में भी स्ट्रगल कर रही होंगी। ऐसा लगता होगा कि जैसा कोई काम में बहुत लॉन्ग टर्म नहीं चल रहा बार बार एक मेहनत ज़्यादा पड़ रही है, रुकावटें ज़्यादा आ रही हैं, ऐसी कुछ चीज़ें एक्सपीरियंस फेस करना। अब देखिए यहाँ पर ये जुपिटर यहाँ बैठा है, चंद्रमा की राशि में, ये वीनस की राशि में बैठा है, चंद्रमा की उच्च राशि भी है। चंद्र, अब देखिए घर गृहस्थी की बात करें तो घर गृहस्थी में देखिए पति जो है ऐसी फीमेल्स को जो इस तरह से वृश्चिक लगन वाले होते हैं, सुंदर पति मिलता है, सुंदर कामयाब एक अच्छा इंसान, रहन सहन खान पीन का शौकीन, एक होता है ना कि एक स्टैंडर्ड से रहने वाला, एक अच्छा लाइफस्टाइल वाला, इस तरह की चीज़ें देखने को मिलती है। अब जब गुरु यहाँ सातवें स्थान में आके बैठते हैं तो शादी में डिले भी कराते हैं। अब ये देखिए इसमें यहाँ पर वीनस की बात करें तो ये इसका स्वामी वीनस है, वीनस बैठे हैं यहाँ पे अष्टम स्थान में। जब भी अष्टम स्थान में वीनस आते हैं, इस तरह से अपने से दूसरे स्थान में वीनस आते हैं, तो हम पति की कुंडली भी लेके चलते हैं। देखिए तो ये पति की कुंडली बन गई। पति का अगर प्रोफेशन की बात करें, राहु यहाँ बैठा है, शनि की राशि में बैठा है, तो ऐसे में कोई टेक्नोलॉजी बेस्ड वाला इंसान जो जो टेक्नोलॉजी पे वर्क करता हो, इस तरह से कोई इंजीनियर हो, टेक्नोलॉजी पे काम करता हो, इस तरह का पर्सन, और जिसका फैमिली बैकग्राउंड भी स्ट्रांग होता है, ऐसा कोई पर्सन से शादी होना इस तरह से, और दूर के किसी पर्सन से शादी होती है ऐसे में, तो ये चीज़ हमें दिखती है। और अगर हम बात करें, इन्होंने पूछा था in laws से कैसी पटरी खाएगी, in laws मुझे लगता है कोई जैसे सीधे साधे एक रिलीजियस माइंडेड टाइप पर्सनस होना, इस तरह की चीज़ें मुझे दिखती हैं। तो ये सारी चीज़ें इनका, इनकी कुंडली बता रही है। पति का स्वभाव अच्छा होना, पति को खान पीन रहन सहन का अच्छा शौक होना, एक लग्जरियस लाइफस्टाइल पसंद होना, ऐसी कोई पर्सनैलिटी से शादी होना, और जिसके पास जैसे कहते हैं ना अच्छा सॉलिड फैमिली बैकग्राउंड होता है, वो चीज़ भी मुझे दिखती है। अब यहाँ पर देखिए इस वीनस की दृष्टि की बात करें तो वीनस की दृष्टि, सातवीं दृष्टि यहाँ आ रही है। तो ये क्या होता है कि जब भी इस तरह की दृष्टि आती है दूसरे स्थान पर तो पैसे रुपए का कमी नहीं रखती, पैसा रुपए इनके पास काफ़ी होगा और फैमिली बैकग्राउंड भी स्ट्रांग देती है, तो अच्छा सेटअप देना, ये चीज़ देखने को मिलती है। यहाँ पर अब देखिए नौवें भाव में इनका जो नाइन्थ हाउस है, ये देखिए चंद्रमा की राशि है और चंद्रमा यहाँ पर इधर से दसवें स्थान में बैठे हैं। तो ये क्या होता है कि जैसे मन आपका ऐसा है, व्याकुल सा मन होना, परेशान होना, मन छठे भाव में बैठा है तो कैसा होता है मेंटली कई बार डिप्रेशन ज़्यादा होना, स्ट्रेस ज़्यादा ले लेना, ये सारी चीज़ें कई बार दे देता है। अब यहाँ पर देखें तो सूर्य बैठा है और मरकुरी कम्बस्ट हो गया है, मरकुरी यानी कि आपका अस्त हो गया है। तो यह हालांकि बुध आदित्य योग बन रहा है लेकिन मरकुरी साथ नहीं दे रहा, तो ग्रीन कलर का यूज़ अपने जीवन में बढ़ाने से इनको हेल्प मिलेगी।
और अगर हम देखें तो पति, पिता की तरफ से, पिता की तरफ से कुछ स्ट्रॉन्ग, जैसे पिता एक स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी होना, पिता की तरफ से काफ़ी सपोर्ट होना, ऐसी कोई चीज़ देखने को मिल रही है यहाँ पर। इनको थोड़ा सा जैसे लॉजिक रीजनिंग की तरफ, जैसे ये लॉजिक जब मरकुरी कंबस्ट होता है तो लॉजिक रीजनिंग कमज़ोर करता है। जैसे होता ना कि सही समय पर सही डिसीजन लेने में दिक्कत लाने लगता है ये। यहाँ पर देखिए पांचवा नंबर ये बैठा है, सूर्य का नंबर है। सूर्य का नंबर की बात करें तो ये सूर्य देखिए यहाँ पर ये अपने स्थान से बारहवें स्थान पर बैठा हुआ है। तो जैसे कई बार होता है पिता बहुत कुछ करना चाहते हैं अपनी संतान के लिए, बहुत इस तरह की चीज़ें देखना, पिता का काफ़ी ज़्यादा ध्यान होना अपनी संतान पे, ऐसा कुछ चीज़ें देखने को मिल रही हैं। या कई बार पिता की डोमिनेंस देखना, इस तरह कुछ भी इस तरह का जो पिता से रिलेटेड हो ऐसा, या पिता कोई बड़े डेजिग्नेशन पे काम करते हैं, पिता या बहुत स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल कंडीशन होना, ऐसी कोई चीज़ देखने को मिलती है। अब लेकिन पिता की तरफ से कई बार होता है कि थोड़ा सा जैसे हमने कुंडली में देखा तो पिता और माता की तरफ से कोई आपस में एक दिक्कत परेशानी भी दिख रही है। अब यहाँ पर ये देखिए छठ छठा नंबर ये बुध का है। बुध हमारा यहाँ बैठा है कंबस्ट होके, तो ये इसलिए अर्निंग में भी दिक्कत दे रहा है। अर्निंग का जो स्वामी है वो कमज़ोर है, उसको इन्हें स्ट्रॉन्ग करना होगा और इसके लिए इनको ग्रीन कलर का यूज़, जैसे ये टाइमर दिख रहा है, ग्रीन कलर का यूज़ इन्हें अपने जीवन में बढ़ाना होगा। इनका मरकरी इनको स्ट्रॉन्ग करना होगा, तभी इनके करियर में स्टेबिलिटी आएगी, करियर में आगे जीवन में ग्रोथ सक्सेस अच्छी मिलेगी और आगे बेनिफिट्स मिलेंगे। यहाँ पर देखिए ये अगेन वीनस का लॉर्ड है, तो वीनस अपना यहाँ बैठा हुआ है। तो क्या है कि ये बाहर जाने की, विदेश की, जैसे इनका क्वेश्चन एक विदेश का था तो वो इतनी फ्रूटफुलनेस इतनी आसानी से नहीं दे रहा। लेकिन हाँ, दुश्मनों को कैसे परास्त करते हैं, ये जब बारहवें भाव का स्वामी अष्टम भाव में आता है तो ये दुश्मनों को कैसे परास्त किया जाता है, ये एक तरह का योग बनाता है कुंडली में कि जब आपके इस तरह के जब आपका बारहवेश जो है तो बारहवेश जब आके अष्टम में बैठता है तो ये आपको बहुत स्ट्रेंथ देता है, ये आपकी कुंडली को एक अलग ही पावर देता है कि आप हालातों से लड़ना भी जानते हैं, क्योंकि ये एक तो वृश्चिक लगाना है तो और मजबूत हो जाता है ये योग, और फिर आप जीवन में कि हार नहीं माने, मुझे ये चीज़ चाहिए तो चाहिए, ऐसी कुछ स्पिरिट इनके अंदर पैदा करता होगा। तो ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। और अगर हम बात करें कुंडली के अच्छे योगों की, तो देखिए इनका जो ये पंचमेश जो है वो सा, सातवें घर में बैठा है, ये सबसे अच्छी बात है। और आगे जाके जीवन में खुशियाँ मिलना और बच्चों से, पति से, ये सारी चीज़ें दिखती हैं। तो इस तरह का योग हमें कुंडली में देखने को मिल रहा है। अब गुरु शादी के समय की बात करें, अब देखिए शादी के योग की बात करें तो यहाँ पर 14 सितंबर से लेके 20 नवंबर तक गुरु यहाँ पे आएंगे। तो जब गुरु यहाँ पर आएंगे और अपनी पांचवी दृष्टि घर पर डालेंगे, सातवें घर पर डालेंगे, तो शादी के योग बन सकते हैं। अदरवाइज़ इनको थोड़ा वेट करना पड़ेगा।
ये इस टाइम पीरियड में इनकी शादी के अच्छे योग हैं, अदरवाइज़ इनके लिए थोड़ा लंबा समय वेट करना पड़ सकता है, क्योंकि फिर गुरु जो है अपनी राशि से निकल के, इस ट्रांजिट से निकल के आगे जब चलेंगे यहाँ पर, उसके बाद फिर समय लगेगा। गुरु का जब ये मीन राशि में आएँगे अगले साल तो छः अप्रैल के बाद तब इनके फिर योग बन सकते हैं। अदरवाइज़ इनके योग इस दो महीने में भी बहुत अच्छे योग इनकी शादी के बन रहे हैं। तो ये योग का अगर इस्तेमाल हो जाता है तो फिर इनके लिए जो है काफ़ी अच्छा टाइम पीरियड शादी का बन रहा है ये। एक तो ये योग बन रहा है इनका, अदरवाइज़ इनका जो है अगले साल फिर छः अप्रैल के बाद शादी के योग बन सकते हैं, या फिर मून के साथ स्थिति पर ये फिर सातवीं दृष्टि इनकी सातवें घर पर दृष्टि नहीं डालेगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। और एक योग और मैं बताती हूँ, ये देखिए अगर हम इनकी चंद्र कुंडली लेके चलें तो चंद्र कुंडली पे जब यहाँ गुरु मेष राशि में आएंगे और अपने सातवें घर को देखेंगे तब एक योग तब बन सकता है। अगर अभी समय की बात करें तो ये दो महीने चौदह सितंबर से लेके बीस नवंबर तक के भी बहुत अच्छे हैं शादी के लिए। गुरु की अपनी पंचम दृष्टि पड़ेगी तो शादी के योग बहुत स्ट्रांग हो सकते हैं। एक तो ये चीज़ हमें दिखती है। और अगर हम बात करें तो कुंडली में अभी शनि यहाँ बैठे हैं तो साढ़े साती जैसा कोई सीन अभी तो नहीं है फ़िलहाल। थ्री सातवीं और देखिए तो साढ़े साती जैसा योग तो नहीं बन रहा, तो इससे अभी ये बची हुई है। तो ये सारी चीज़ें हमें इनकी कुंडली में दिखती हैं। आगे भी जीवन अच्छा सुख में दिखता है, थोड़ा सा फ्लक्चुएशन जीवन में बना रह सकता है, तो राहु की रेमेडी मैं इनको दे दूंगी, वो ये करें तो उससे इन्हें लाभ मिलेगा। अब नवमांश की बात करते हैं। अब देखिए यहाँ नवमांश चार्ट है, नवमांश चार्ट में इनका मंगल बहुत स्ट्रांग है और यहाँ पर देखें तो ये देखिए इनका एक जुपिटर बहुत स्ट्रांग है, दो ग्रह काफ़ी स्ट्रांग है जो बहुत इनको सपोर्ट कर रहे हैं और अच्छा फल देंगे इनको। तो जुपिटर इनका स्ट्रांग है, पुखराज पहनने से भी इनको लाभ मिलना चाहिए। तो ये हमें नवमांश कुंडली की बात करें तो ये सिक्स नंबर आ रहा है, इनकम का स्थान का है, तो ये नंबर इनको मिला हुआ है, ये इनका ग्यारहवें भाव का नंबर है। तो इनकम के योग अच्छे रहेंगे, रुपए पैसे के योग अच्छे रहेंगे। अगर ये बिज़नेस करें तो बिज़नेस में इनको लाभ मिल सकता है, बिज़नेस करने में इनको बेनिफिट्स मिल सकते हैं। अब देखिए आते हैं अष्टक वर्गा चार्ट पे। अष्टक वर्गा चार्ट की बात करें तो यहाँ पर आठ नंबर लगन को मिले, ये ट्वेंटी सिक्स पॉइंट्स ये लगन को मिले हुए हैं, जो कि अपने आप में ठीक लगते हैं। और अगर हम बात करें नेक्स्ट, देखिए ट्वेंटी एट से ज़्यादा यहाँ पर ट्वेंटी नाइन मिले हुए हैं दूसरे भाव को, परिवार के। और मतलब होता है ना कि आगे ग्रोथ कितनी है, परिवार की ग्रोथ, अपनी ग्रोथ, ये सब चीज़ें अच्छी दिख रही हैं। अब थर्ड हाउस में देखिए ये कमज़ोर है, ट्वेंटी एट से कम है तो ये कमज़ोर है, ये काम में सफलता मिलना, देरी से मिलना, कम सफलता मिलना, देरी से मिलना। सुख के स्थान को थर्टी थ्री है, राहु जब सुख देता है तो काफ़ी अच्छा सुख देता है, ये चीज़ हमें देखने को मिल रही है। पंचम भाव में बच्चों से भी सुख मिलेगा। फिर अगर हम पंचम भाव, छठे भाव, ये देखिए छठे भाव की बात करें तो देखिए वहाँ पर मंगल की राशि भी हम देख रहे हैं और मून बैठा हुआ है और थर्टी सेवन पॉइंट है। ये अपने दुश्मनों को अच्छे से हराना जानती हैं। ये वैसे होता है ना अपनी काबिलियत से आगे बढ़ना, कई बार मामा पक्ष भी स्ट्रांग देखा जाता है ऐसे लोगों का। और जैसे एक ऐसे लोगों में मतलब एक टेंडेंसी होती है कि मैं हार क्यों मानूं, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। और इनके होता है जीवन में आगे बढ़ो, आगे चले चले जाओ, ये इस तरह के लोग होते हैं। जीवन में चीज़ें देरी से आएंगी इनके, क्योंकि राहु का इम्पैक्ट इनका चौथे भाव पे बना हुआ है तो वो फ्लक्चुएशंस देता रहेगा। चीज़ों में मन कम लगना, कोई थोड़े टाइम के लिए एक चीज़ अच्छी लगना, फिर लगता है दूसरी चीज़ करें, हर तीन तीन पाँच पाँच साल में प्रोफेशन चेंज करने की इच्छा होना, ये चीज़ का इनके साथ में रहेगा। अब ये देखिए यहाँ पर ये हमने इनका देखा सातवां घर, तो ये शादी का घर ट्वेंटी नाइन पॉइंट्स मिलते हैं जो कि अच्छा है। अष्टम भाव इनका ट्वेंटी टू है। जीवन में क्या है कि कोई भी चीज़ जो है वो जब तक ये सोचती रहेंगी वो नहीं आएगी, जैसे ही सोचना बंद कर देंगी वो चीज़ आ जाएगी इनके पास में। अब ये देखिए दसवां भाव, नौवां भाव, नौवें भाव की बात करें तो ये देखिए नौवां भाव अब अगर देखा जाए ट्वेंटी वन नंबर है, तो कई बार देखिए पिता की तरफ से कोई जैसे एक होता है ना कि विचार कम मिलना, कई बार ऐसी चीज़ें देखने को मिलती है, तो ये प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। और अब ये देखिए दसवां भाव करियर का, ये ये देखिए ये प्रॉब्लम दे रहा है, ट्वेंटी फोर नंबर है कुल ये। तो ये थोड़ा सा जैसे ना प्रोफेशन चेंज होना बार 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 बार, या प्रोफेशन में दिक्कतें आना, ये चीज़ का प्रॉब्लम। इनकम देखिए थर्टी फोर है। कई बार क्या होता है कि दूसरे की इनकम से आप बेनिफिट है, या आपका अलग दूसरों की इनकम पे काम कर रहा है, या जैसे आपका अलग पति को भी इनकम प्रोवाइड कर रहा है, आपका अलग जो है पिता को इनकम प्रोवाइड कर रहा है, ऐसे कुछ चीज़ें देख रहे हैं। बारहवें भाव की बात करें ट्वेंटी सिक्स है, देखिए थर्टी फोर ज़्यादा है, ट्वेंटी सिक्स कम है, यानी कि हमेशा इनकम बढ़िया रहेगी और खर्चे कंट्रोल में रहेंगे। ये सबसे अच्छी चीज़ हमें देखने को मिल रही है। अब चलते हैं इनके वर्षफल पर। अब देखिए इनके में राहु की महादशा चल रही है। राहु की महादशा इनकी दो हज़ार टू थाउजेंड ट्वेंटी नाइन तक चलेगी। ये अठारह साल राहु की महादशा है। अब यहाँ पर इस समय ये मरकुरी में बैठ ये मरकुरी की महादशा पर, तो ये राहु अनएक्सपेक्टेड चेंजेस देता है, जब देता है खूब देता है, अनएक्सपेक्टेड चेंजेस देता है। यहाँ पर ये फोर्थ हाउस में है, तो ऐसा लगता होगा सुख आया, टेम्परेरीली आया और मन बहला के चला गया, ये ऐसी प्रॉब्लम्स आती हैं। कोई रिलेशनशिप हो तो वो ब्रेक हो जाता है, इस तरह की प्रॉब्लम्स आने लगती हैं। यहाँ पर देखा जाए तो शादी का टाइम पीरियड एक तो मैंने अभी दो महीने बताया, नहीं तो इनका अगले साल के बाद इनकी शादी का योग बनेगा। ये 2022 से लेकर 2023 तक में, ये जनवरी 2022 से लेकर 2023 तक में। केतु की दशा भी है, ये इनको ट्रैवल्स भी बहुत अच्छे करा सकती है। इस तरह की चीज़ें इनको देखने को मिल सकती हैं। करियर की बात करें तो करियर इनका जो है अभी थोड़ा टेम्परेरी चलेगा, लेकिन क्या होता है शादी के बाद इनका करियर बहुत अच्छा सेट हो जाएगा, इनको पति से बहुत सपोर्ट मिलेगी और सेट हो जाएगा इनका करियर। तो ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिल रही है। राहु के लिए उपाय करें, मैं इनको उपाय बताऊंगी तो जिससे कि इनकी राहु की महादशा बहुत पीसफुल निकलेगी।
अब देखिए यहाँ पर ये दो नंबर है, मुंथा राशि है चार, ये सुख के स्थान को पूरी तरह से कवर अप कर रही है। तो मुंथा राशि जब इस ये आ रही है तो ये काफ़ी जैसे सुख में बदलाव आना, तरह तरह के एक्सपीरियंसेस देखना, ये इस वर्ष तक इनके टाइम पीरियड में यही होता है, इनके साथ रहेगा। और जो कि इनको तरह तरह के बेनिफिट्स भी देगा, तरह तरह के इनको सुख दिखाएगा, इस तरह की चीज़ें। अब ये देखिए यहाँ पर देखा जाए तो राहु बैठे हैं तो ये हेलुसिनेशंस भी देता है राहु। और साथ में राहु की आदत होती है कि जैसा कोई चीज़ एकदम दे देगा शॉर्ट टेम्परेरीली फिर उसे छीन भी लेगा, ऐसा कुछ चीज़ें होती हैं। लेकिन अगर हम देखें तो यहाँ पर जुपिटर देखिए कुछ ना कुछ करियर के एस्पेक्ट्स भी खोलेगा। यहाँ पर केतु है, थोड़ा सा स्पिरिचुअलिटी बढ़ाएगा। इनके जैसे इन्होंने खुद का क्वेश्चन पूछा था कि इनको खुद किस चीज़ में करियर देखना चाहिए, तो एस्ट्रोलॉजी में करियर के लिए बहुत अच्छा रहेगा। केतु इनके यहाँ पर हमने मेन कुंडली में केतु यहाँ पर देखा था दसवें भाव में, तो ये करियर बेस्ड एस्ट्रोलॉजी में अच्छा करियर भी देता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। शनि भी इनको नौवें भाव में बैठ के सपोर्ट करेगा। ये सारी चीज़ें हमें दिख रही हैं, तो खूब अच्छा सपोर्ट हमें कुंडली में ग्रहों का दिखाई दे रहा है इस टाइम पीरियड में। तो इनके लिए लर्निंग का टाइम है, इस टाइम को इनको लर्निंग में, जैसे एस्ट्रोलॉजी में अगर इनका इंटरेस्ट है तो एस्ट्रोलॉजी में इनको टाइम अपना देना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर ये पाँच नंबर है, तो ये अच्छे बेनिफिट्स भी देगा। साथ में ये देखिए ये दूसरे भाव में मुंथा राशि जो है दूसरे भाव में बैठी है, तो दूसरे भाव के फल, धन में वृद्धि होना, जैसे एक होता है शादी होती है तो गोल्ड भी मिलता है लड़की को, एक अपग्रेडेशन होता है लाइफ में, सुख मिलते हैं, ये सारी चीज़ें दिख रही हैं। तो सुख देने वाला साल ये इनका रहेगा, बहुत अच्छे सुख मिलेंगे इनको। यहाँ पर देखा जाए तो ये देखिए ये शनि छठा भाव इनका बहुत स्ट्रांग हो रहा है। तो शनि जब छठा भाव इतना स्ट्रांग होता है तो इंसान जीवन में अच्छी तरक्की भी करता है, अपने मनचाही चीज़ें भी फुलफिल करता है, जो मेहनत करता है उसके रिजल्ट्स भी मिलते हैं। जुपिटर भी अष्टम भाव स्ट्रांग बना रहा है, छठा भाव स्ट्रांग, अष्टम भाव स्ट्रांग, तो मनचाही चीज़ें कर लेता है इंसान को। जो है, जो मेरे को जो उसका मिशन है वो फुलफिल हो जाता है, यानी कि आप इस टाइम पीरियड तक सेट हो जाओगे, आपका मिशन फुलफिल हो जाएगा। ये देखिए मंगल भी अपना पूरा अच्छा फल देगा। ये सारी चीज़ों का फल देखिए, ये भी नस, अच्छी लग्जरियस, मतलब लग्जरियस चीज़ों पर खर्च करेंगी ये ये समय ये दिखा रहा है। ये सारी चीज़ें इनके कुंडली में बहुत अच्छे से दिख रही हैं। तो आगे आने वाले दो वर्ष भी अच्छे रहने वाले हैं। थोड़ा सा मैं इनको बोलूँगी कि राहु का उपाय करेंगी, राहु का उपाय करने से इनको बहुत हेल्प मिलेगी। और जो कोई जो उनको लाइफ में फ्लक्चुएशंस हैं, जो चीज़ें हाथ से निकल निकल के फिसल जाती हैं, वो चीज़ें नहीं होंगी और आगे भी इनको स्टेबिलिटी और बेनिफिट्स मिलेंगे। ओवरऑल कुंडली अच्छी है जीवन में। आगे अगर धन की बात करें तो धन के एस्पेक्ट से कुंडली काफ़ी बढ़िया, फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी है, अच्छी थी और अच्छी रहेगी। फाइनेंशियल कंडीशन में प्रॉब्लम नहीं है।
नहीं आ रहा कि निकल।
देखो, ये देखिए, यहाँ पर ये जुपिटर इनका जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। अगर हम देखें तो पंचमेश और द्वितीयेश दोनों बहुत स्ट्रॉन्ग है कुंडली में, तो वो इनको हमेशा बेनिफिट देते रहेंगे। कुंडली में अगर हम जब पंचमेश बहुत स्ट्रांग होता है, नवमा चार्ट में हमने देखा तो लाइफ में अच्छे बेनिफिट्स मिलते हैं। इसी तरह से इनकी बात करें तो यहाँ पर ग्यारहवें भाव का स्वामी, ये देखिए मरकुरी, नवमांश का ये उपाय करने से नवमांश का जो है लग्न भी है, उपाय करने से इनको बेनिफिट मिल सकता है, तभी इनकी अर्निंग शुरू हो सकती है। केतु इनको वो एस्ट्रोलॉजी में जाने को कह रहा है, ये सब बेनिफिट्स भी मिलते हैं। मंगल अपने आप में अच्छा है, पावरफुल है। हमने देखा नवमांश कुंडली में जब लग्नेश स्ट्रांग होता है तो वो अपने आप में ही इंसान को काफ़ी काबिल भी बनाता है। मेन प्रॉब्लम जो करियर में अनस्टेबिलिटी का है वो थोड़ा सा राहु की भी दृष्टि यहाँ पर आना, इस तरह से अनस्टेबिलिटी आना, ये सारी थोड़ा सा प्रॉब्लम है। अदरवाइज़ कुंडली बहुत अच्छी है। तो ये था इनका कुंडली एनालिसिस। धन्यवाद।